सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और साथ में बेल आइकन को दबाकर ऑल बटन पर क्लिक करें ताकि लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूं आपकी वही अंजलि। न जाने इतनी मोहब्बत कहाँ से आई है उसके लिए कि मेरा दिल भी उसकी खातिर मुझसे रूठ जाया करता है। जी हाँ, ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। सबसे पहले आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी बधाई हो। तो चलिए अब शुरू करते हैं। जिंदगी में ऐसे इंसान पर कभी जुल्म मत करना जिसके पास पुकारने के लिए परमात्मा के अलावा और कोई ना हो। आजाद रहिए विचारों से, लेकिन बंधे रहिए संस्कारों से। किसी भी इंसान की इच्छा शक्ति और दृढ़ संकल्प उसे भिखारी से राजा बना सकती है। आप भी अपनी इच्छा शक्ति और दृढ़ संकल्प को मजबूत बनाइए। यकीन मानिए, अगर आप ऐसा करेंगे तो सफलता आपके पास जरूर आएगी। अरे क्यों डरे जिंदगी में क्या होगा, हर वक्त क्यों सोचे कि बुरा होगा। बढ़ते रहे मंजिलों की ओर हम, कुछ भी ना मिला तो क्या तजुर्बा तो होगा। अरे सोचने से कुछ नहीं मिलने वाला, ना कभी मिला है ना कभी मिलेगा। कुछ करके दिखाओ, दिखा दो दुनिया को कि तुम भी किसी से कम नहीं हो। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग यानी कि लकी कलर रहने वाला है लाल रंग, और भाग्यशाली जो अंक रहेगा वो नंबर तीन रहेगा। आज सितारे कहते हैं कि परिवार के सदस्य की मदद की वजह से मानसिक मजबूती मिल सकती है। काम के प्रति निष्ठा और मेहनत भी बढ़ेगी। नई बातों को सीखने का जज्बा आपको आगे लेकर जा सकता है। दोस्त परिवार को आपके द्वारा मार्गदर्शन मिल सकता है। भौतिक सुखों की प्राप्ति के लिए चंद्र की उपासना आपको जरूर करनी चाहिए, या फिर आप चंद्रदेव के मंत्रों का जाप भी कर सकते हैं। इसी के साथ ही आज जहां पर आप जॉब करते हैं वहां पर आज आपकी कुछ छोटी मोटी बहस वगैरह हो सकती है, तो आज आपको जो है अपने शब्दों का सही तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आपने गलती से कुछ ऐसे वैसे शब्द बोल दिए तो आपको नौकरी से निकाला भी जा सकता है। इसलिए आज के दिन जो है स्पेशली आज आपको अपने जो है जुबान पर कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। आज काम की दिक्कत भी रहेगी लेकिन सफलता भी हासिल रहेगी, इसलिए ज़्यादा उत्साह की वजह से आप थकान महसूस नहीं कर पाएंगे, भूल जाएंगे उसे। मेहमान मेहमान नवाजी और मौज मस्ती में भी समय स्पेंड कर पाएंगे। कुल मिलाकर दिन काफ़ी बिजी रहेगा लेकिन शानदार भी रहेगा।
चाचा के जो भाई वगैरह बहन है या चाचा से रिलेटेड कुछ भी चीज़ें हैं जो संबंधों में बहुत ही अच्छे सुधार देखने को मिल सकते हैं आज के दिन। साथ ही में आज की टेंशनें काफ़ी हद तक खत्म हो सकती हैं। पुरस्कार भी मिल सकता है आज को बच्चों को। इसी के साथ ही अगर आप सोशल साइड पर ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं तो आज आपको उस पर ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं करना चाहिए, बल्कि आज आपका काफ़ी हद तक टाइम वेस्ट हो सकता है। तो इसीलिए आज आपको जो है अपने पर्सनल लाइफ के बारे में कुछ ज़्यादा ही सोच विचार करना चाहिए, वरना आपकी समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। इसके साथ ही आज पैसों से जुड़े नुकसान की शंका दिख रही है कई लोगों को। कीमती वस्तुओं को संभाल के रखिएगा, उनको खोने का डर बना रहेगा। मन में चल रहे विचारों का असर नींद पर पड़ सकता है। अपनी सेहत का ख्याल रखना पड़ेगा। छोटी बातों में भी हुई लापरवाही बड़ा नुकसान करवा सकती है। मित्र परिवार के साथ में मतभेद उत्पन्न हो सकते हैं। विचारों को बस थोड़ा शांतिमय तरीके से रखने की कोशिश करें। आपको जो है थोड़ा जो है एक्टिव रहना चाहिए। सुस्ती आपको गिरावट की ओर लेकर जा सकते हैं। आज युवा वर्ग को अपनी मेहनत के शुभ परिणाम मिल सकते हैं। आज आप अपना समय समाज सेवी संस्थाओं के साथ मदद करने में लगा सकते हैं। समाज में जिससे आपका काफी हद तक मान सम्मान तो बढ़ेगा ही, लेकिन सबसे ज्यादा आज आपको जो है मानसिक सुकून भी मिलता नजर आएगा। रिश्तों को कायम रखने के लिए समझदारी और धैर्य रखने की बेहद जरूरी है आज आपको, क्योंकि भाइयों के साथ किसी प्रकार का अगर कोई मनमुटाव चल रहा था तो आपको है आज के दिन उसको सुलझाने की कोशिश करनी चाहिए। विद्यार्थी वर्ग अपनी पढ़ाई में ध्यान हटाकर मौज मस्ती में समय फिजूल मत गवाइए और इधर उधर की बातों में वक्त ज़ाया मत कीजिएगा। स्टडी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, उसको सबसे पहले रखिएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात करते हैं बिजनेस और करियर की। तो आज व्यापार में मार्केटिंग से रिलेटेड कामों पर अधिक ध्यान दें और अपने संपर्क सूत्रों को बढ़ाइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से मिलिए, उनके साथ डील्स कीजिए। आज पेमेंट वगैरह कलेक्ट करने का भी समय बढ़िया नजर आ रहा है। सरकारी जो लोग काम करते हैं, गवर्नमेंट जॉब है जिनकी, उनको जो है आज उच्च अधिकारियों से कोई बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ मिल सकती है। साथ ही में आज व्यापार से जुड़े व्यक्ति योग्य मार्ग ना मिलने की वजह से कई उदास भी हो सकते हैं। अगर आपकी जॉब इंटरव्यू है तो आपको उसकी जो है ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए उस चीज़ पर। अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो आपको कई लोगों को निराशा हाथ लग सकती है। भाग्य आपके कार्यों में साथ ज़रूर देगा। किसी पर निर्भर रहने की अपेक्षा खुद ही फैसला कीजिए हर एक चीज़ का और खुद ही हर काम को करना सीखिएगा। आज नौकरी पेशा व्यक्ति आज किसी सरकारी मामले को बहुत ही ध्यानपूर्वक हल करने की, सॉल्व करने की कोशिश कर सकते हैं और आपको इस चीज़ में कामयाबी अवश्य ही मिलती नजर आ रही है, क्योंकि सितारे जो हैं आपके करियर की ओर बहुत ही बढ़िया आज रिजल्ट देखकर आने वाले हैं और व्यवसाय की तरफ भी। अगर आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं अपने काम के सिलसिले से रिलेटेड तो ट्रांसफ़र भी बड़ी आसानी से आपकी हो सकती है।
इसके साथ ही आज काम के बारे में कोई भी लापरवाही मत कीजिएगा, वरना आर्थिक नुकसान जो है बिना बात का आपको लेना पड़ सकता है। आगे बढ़ते हुए बात करते हैं आज के लव लाइफ की। तो लव लाइफ कहती है कि दिन भर की व्यस्तता के बावजूद आप परिवार के साथ खुशनुमा समय स्पेंड कर पाएंगे। विवाह से रिलेटेड आपका जो बात है वो लीक हो सकती है, कोई आपके रिलेशन के बारे में बता सकता है, तो आपको जो है इन बातों से दूरी बनाकर रखनी होगी। ज़्यादा चिंता लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो जैसा करना चाहता है उसे करने दीजिए, आप अपनी चीज़ों पर डटे रहिएगा। रिलेशनशिप या विवाह से रिलेटेड फैसले जो है गंभीरता से लीजिएगा। कोई भी इसे जो है आपको कुछ चीज़ें फेर बदल नहीं करनी है। साथ ही में आज सितारे आपके बारे में कहते हैं कि आपकी चंचल और चुलबुले व्यक्तित्व जो है आपका, यानी कि आपका जो नेचर है चुलबुलू वाला, उससे जो है पार्टनर का मूड थोड़ा सा अपसेट हो सकता है। आप अगर आपको ज़्यादा ही ओवर एक्टिंग करेंगे तो पार्टनर का मूड तो ख़राब होगा ही, इसलिए उतना ही बात कीजिए, उतनी ही चीज़ें कीजिए जिससे जो है आपको दोनों बीच में सामंजस्य बरकरार रहे। बाकी लोगों के बारे में आज सितारे कहते हैं कि परिवार के किसी व्यक्ति की उपलब्धि से घर में खुशनुमा माहौल बना रहेगा। घर में कोई नई खुशखबरी मिल सकती है। डिनर और मनोरंजन से रिलेटेड कोई यादगार प्रोग्राम बन सकता है। पूरे परिवार के साथ आप किसी डिनर वगैरह में जा सकते हैं या फिर किसी गेट टुगेदर फंक्शन को अटेंड कर पाएंगे। बात करते हैं स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य ठीक रहेगा, लेकिन वर्तमान वातावरण की वजह से कुछ ना कुछ आयुर्वेदिक चीज़ों का सेवन करते रहिए। जैसे कि आप जो है गिलोय का सेवन ज़्यादा मात्रा में कर सकते हैं, गिलोय की गोलियां खा सकते हैं या फिर गिलोय का जो है रस पी सकते हैं। इसी के साथ ही इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग ज़रूर करते रहिएगा। सेहत की तरफ ज़्यादा ध्यान रखिएगा। स्वास्थ्य में सुधार लाने के लिए आपको नमक का उपयोग उचित मात्रा में करना है, ज़्यादा नहीं करना है। साथ ही में आज जो है काम की दिक्कत की वजह से थकान और दर्द भी हो सकती है। ऊर्जावर्धक आहार को अपने भोजन में शामिल करिए। फ्रूट्स और ग्रीन वेजिटेबल्स आपके शरीर के लिए बहुत ही हद तक फायदेमंद और कारगर साबित हो सकते हैं, तो इसलिए बाहर का फूड छोड़कर घर का और फल फ्रूट ज़्यादा खाइएगा तो बेहतर रहेंगे। चलिए अब अंत में बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए विशेष उपाय कहता है कि आज आपको जो है सूर्य उपासना अवश्य करनी चाहिए, जिससे जो है आपका जो सितारे हैं वो चमक उठेंगे। साथ में आज आपको जो है गुप्त रूप से जो है पूजा करनी चाहिए विष्णु भगवान की। साथ ही में आज जो है अगर आप व्रत रखते हैं आज के दिन तो बहुत ही हद तक फायदा देखने को आपको मिल सकता है। घर में टूटा फूटा अगर सामान है तो उसे बाहर निकाल दीजिए, ये वास्तु दोष होता है, तो ध्यान रखिएगा इस बात का। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलेगा। धन्यवाद।